मस्दूर के गायव होने का मामला सामने आया है मस्दूर को लापता हुए 24 घंटे से भी ज्यादा का समय बीच चुका है उसका कोई पता न लगने की वज़ा से परिजनों और ग्रामिनों ने चक्का जाम कर दिया है बताय जा रहा है कि प्लांट में जाते समय उसकी पंचिंग भी नजर आ रही है वही पार्किंग में मस्दूर की गाड़ी भी खड़ी है ग्रामिन, आनन्दियादो किसी भी मस्दूर को प्लांट के गेट से बाहर नहीं जाने दिया जा रहा है मस्दूर के परिजन ग्रामिन गेट के सामने बैठ कर धरना दे रहे है मोकेपर पहुचकर पुलिस भी जाज में जुट गई है गाव में तनाव का माहूल परकरार है तो हमेने इस न्यूज लाइग की खबर देखने के लिए आज ही प्लेस्टर से हमेने सिंधी आप डाउनलोड करें और हमारी न्यूज की अपडेट पाने के लिए इस यानों को सब्सक्राइब करें वे बेले कंदबाना ना भूले सान्यवाद